हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों और मेरे दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आइए छोटे छोटे बच्चों से पहले मिल लीजिए। तो देखिए हमारे छोटे छोटे बच्चे सब नहाने के लिए तैयार हैं। तो आइए हम इनका स्नान कराते हैं। तो ये देखिए, अब इनका हम जल बनाने जा रहा है स्नान के लिए। ये कपूर है, एक हम कपूर डालेंगे इसमें। आप किसी भी तरीके से इनको स्नान करा सकते हैं, अलग-अलग जल से स्नान कराइए, अलग-अलग तरीके से स्नान कराइए तो इनको बहुत ही आनंद आता है। तो देखिए हम दो कपूर लिए हैं, हाथ से इसे बारीक करके इसमें हम डाल देंगे। ऐसे आप करिए हाथ से रफ, तो देखिए पाउडर बन जाता है। अब इसमें हम तुलसी दल डाल दिए। अब इसमें हम फूल मिक्स कर दिए। हमारे पास जो फूल है हम उसी फूल से इनको स्नान करा रहे हैं। आप लोग कमेंट में ये नहीं कहिएगा कि ये फूल से क्यों स्नान करा रही हैं। ये इत, इत्र है। अब इसमें देखिए हम इत्र डालेंगे, जल में मिक्स कर लिए। गंगा जल है, देखिए गोदावरी गंगा जल है। ये बहुत ही अच्छा रहता है इस तरह से आप, सॉरी गोदावरी करें गुलाबरी का, अब बहुत ही अच्छा खुशबू आता है। इस तरह से स्नान आप कराइए बच्चों को। अब ये देखिए अष्टगंध, हम थोड़ा सा इसमें अष्टगंध भी मिक्स करेंगे। जैसा कि गर्मी चल रहा है तो गर्मियों में अष्टगंध वगैरह ये सब मिक्स करके स्नान कराने से बहुत अच्छा रहता है, ताजगी बनी रहती है। अब खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है कि हम आपको बता नहीं पाएंगे। अब इससे नहाकर हमारे लड्डू गोपाल, बासु, वृंदा, श्याम सुंदर सुंदरी सभी लोग बहुत ही अच्छा फील महसूस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लड्डू का स्नान कराएंगे। तो आप देख पा रहे हैं सबसे पहले मेरे लड्डू नहाते हैं, सोना बाबू नहाते हैं, फिर हमारे बासु स्नान करेंगे। तो इस तरह से सभी बच्चे स्नान करेंगे। बच्चों को बहुत ही आराम से प्यार से स्नान कराना रहता है। अब हमारी वृंदा स्नान के लिए आ गई।
तो देखिए सभी बच्चों का स्नान हो रहा है। एक एक करके सब बच्चे नहाएंगे, फिर एक एक करके सारे बच्चे तैयार होंगे। अब देखिए हमारे श्याम सुंदर जी आ गए स्नान के लिए। आप कभी भी स्नान कराइए, मंत्र का जाप करते रहिए। यहाँ चल रहा है फ़ैन, तो इसलिए वॉइस ओवर हमको अलग से करना पड़ता है, नहीं तो फ़ैन की आवाज़ आती है। गर्मी बहुत है, बिना फ़ैन के बच्चे रह नहीं पाएंगे। तो देखिए हमारे बच्चे स्नान कर रहे हैं और उसमें फ़ैन जब चलता है तो आवाज़ भी क्लियर नहीं आता है, इसलिए वॉइस ओवर अलग से करना पड़ता है। तो देखिए हमारे बच्चे स्नान कर रहे हैं श्याम सुंदर जी। तो देखिए हमारे सोना बाबू, इस तरह इनको मल मल के हम स्नान कराते हैं। और आप लोग कहते हैं स्नान कराते समय पीठ का दर्शन नहीं करना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। क्या हम अपने बच्चों को स्नान कराते हैं तो पीठ रगड़ते नहीं हैं? तो ये सही है कि पीठ में भगवान का दर्शन नहीं करना चाहिए, लेकिन स्नान कराते हुए भाई इन्हें स्नान अच्छा से कराना है तो पीठ का दर्शन होता ही है। कपड़ा पहनाते हो तो पीठ का दर्शन होता ही है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है। तो देखिए अब हम इस तरह से बच्चे को टावल में लपेट देंगे। अब वृंदा को स्नान कराएंगे, फिर सबको पोंछेंगे, पोंछने के बाद सबको वस्त्र पहनाएंगे। तो देखिए श्याम सुंदर जी की शरारत, उनको तावल पहनाए तो उनको तावल नहीं पहनना, देखिए निकाल दिए एक तरफ से। अब ये देखिए हमारी वृंदा, अब वृंदा हमारी सॉरी हमारी श्याम सुंदरी स्नान कर रही है। तो देखिए ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः। तो इस तरह से मंत्र जाप करते हुए आप इनको स्नान कराइए। कभी भी मुख बंद करके मत रखिए। आप नहीं कुछ मंत्र आता है तो आप कोई भजन ही गुनगुना लीजिए, पर गुनगुनाते हुए भगवान जी को स्नान कराइए तो आनंद ही अलग आता है इस तरह से स्नान कराने का। और गाइस आप लोग वीडियो पूरा देखा कीजिए, आप लोग अभी वीडियो फुल वॉच नहीं करते हैं, लाइक में भी आप लोग बहुत कंजूसी करते हैं, तो ऐसा मत कीजिए, लाइक भी किया कीजिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक किया कीजिए, बहुत ज़्यादा पसंद आता है तो शेयर भी किया कीजिए, क्योंकि वीडियो बहुत मेहनत से बनता है। आप लोग जब लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे तो मोटिवेशन एक अलग ही मिलता है और भी अच्छा करने का मन करता है। तो ये देखिए अब शालिग्राम जी स्नान करेंगे, अब हमारी गौ माता स्नान करेंगी।
तो इस तरह से सभी बच्चे स्नान हो चुका है। अब हम करेंगे सबको तैयार। अब थोड़ा जल हम निकाल के रख लेंगे कटोरे में, ये पूरे घर में छिड़काव करेंगे। बाकी का जल जो है पौधे में हम डाल देंगे। इधर उधर इस जल को ना फेंके, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा आप लोग, क्योंकि ये ठाकुर जी इससे स्नान किए रहते तो ये जल इधर उधर नहीं फेंकते हैं। अब आइए हम इनको पोंछ लेते हैं। पहले छोटे बच्चों को तैयार करेंगे, फिर बड़े बच्चों को तैयार करेंगे। तो देखिए मेरे बाबू को पूछ रहे हैं, बासु सोना बाबू, बहुत ही हल्के हाथों से आप पोंछिएगा। अगर पेंटिंग ज़्यादा बिगड़े पे है तो बहुत ही हल्के हाथों का प्रयोग कीजिएगा, ज़्यादा रफ मत पोंछिएगा, इससे पेंटिंग निकल जाता है। अगर लॉन्ग आप पेंटिंग चलाना चाहते हैं तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। और इनके जहाँ पेंटिंग हुआ रहता है वहाँ इत्र भी नहीं लगाया जाता है, इस चीज़ का भी विशेष ध्यान रखिएगा, जैसा कि हर वीडियो में आप लोग को हम बताते हैं। तो देखिए हमारे बच्चे हो गए रेडी। सोना बाबू, तो आप देख पा रही होंगी हमारे बच्चे हो रहे हैं रेडी। अच्छे से अब उनको पोंछेंगे, फिर वस्त्र पहनाएंगे। तो देखिए पानी को बहुत ही अच्छे से सुखा लेना है, क्योंकि पानी अगर बॉडी में रुक जाता है तो इसमें तो बच्चों को इस तरह से हम पोंछेंगे। और इनके जा देखिए हमारी राधा रानी की फुल बॉडी पेंटिंग है, तो इनको हम इत्र जहाँ पेंटिंग नहीं है वहीं लगाते हैं, पूरे बॉडी में इनको इत्र की सेवा नहीं देते हैं। हमारे लड्डू गोपाल हैं, इनको आराम से हम इत्र सेवा दे देते हैं, श्याम सुंदर जी को दे देते हैं, बासु जी को दे देते हैं। बासु जी का पेंटिंग जो है हल्का है, ज़्यादा हैवी नहीं है, तो इनको आराम से हम दे देते हैं। जहाँ पेंट रहता है वहाँ इत्र नहीं लगाते हैं, क्योंकि पेंटिंग छूट जाती है।
तो आप लोग इस तरह से अगर बचाव करके इनका केयर करेंगे ना तो पेंटिंग वैसे ही रहेगा और देखने में अच्छा लगता है। पे, पेंटिंग अगर उतर जाता है तो नहीं अच्छा लगता है देखने में। तो अब देखिए हमारे गौ माता को हम पोंछ रहे हैं। तो आप लोग वीडियो पूरा जब देखेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और नेक्स्ट आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा नेक्स्ट वीडियो आपको किस पे चाहिए, क्योंकि आप लोग को क, अगर कमेंट करके बताती हैं तो एक मोटिवेशन मिल जाता, नहीं तो ऐसे सोचना पड़ता है क्या वीडियो आपके लिए हम तैयार करें। तो अब देखिए शालिग्राम जी को पहले हम चंदन का टीका करेंगे, फिर कुमकुम का टीका करेंगे। इस तरह से हमको टीका करना इनको अच्छा लगता है, तो हम इस तरह से हमेशा इनको करके तुलसी जी में विराजमान कर देते हैं। तो आइए इनको तुलसी जी में विराजमान कर देते हैं पहले। और जो हाथ में टीका लगा रहता है मेरे, वो टीके को हम अपने मस्तक पे ग्रहण कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हम इनको टीका कर देंगे, फिर तुलसी जी में विराजमान कर देंगे। हमारे शालिग्राम जी तुलसी जी में ही रहते हैं। अब आइए हम बच्चों को तैयार करते हैं। तो देखिए ये इत्र है। अब थोड़ा हम इत्र सेवा बच्चों को करेंगे। तो मॉर्निंग के टाइम पे आप ऐसे करिए तो बहुत अच्छा रहता है। ऐसे बच्चे लोगों को बॉडी में खुशबू भी आती है, पूरा घर इतना खुशबू इतना अच्छे से महकता है, बहुत अच्छा लगता है। घर का वातावरण भी बहुत ही अच्छा लगता है, खुशबूदार बना रहता है और हमारे बच्चे भी खुशबू की तरह महकते हैं। तो देखिए इस तरह बच्चों को थोड़ा थोड़ा ऐसे करके इत्र की सेवा दे देंगे, क्योंकि गर्मियाँ हैं तो बच्चे लोगों को आनंद आता है। बस बहुत हल्के हल्के हाथों से इनको मसाज करते हुए इत्र लगा देंगे हम। देखिए राधा रानी के हम जहाँ पेंटिंग हुआ वहाँ नहीं करेंगे, आप देख पा रहे होंगे। ऐसे करके हम इनको मसाज करेंगे। पेंटिंग पे हम जहाँ इत्र लगाएंगे पेंटिंग छूटना चालू हो जाता है। इस तरह से हम करते हुए कर लेंगे। अब श्याम सुंदर जी को मसाज करेंगे इत्र का। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram राम राम हरे हरे। तो देखिए हमारे बच्चे तैयार हो रहे हैं। स्नान भी हो गया, इत्र सेवा भी हो गया। अब बच्चे हमारे पहनेंगे वस्त्र। देखिए ऐसे इनके बॉडी में पेंटिंग नहीं है तो आराम से इस तरह से हम इनको इत्र मसाज कर देते हैं। ज़्यादा पेंटिंग करने का मतलब यही होता है कि इत्र सेवा आप नहीं कर पाओगे। जहाँ पेंटिंग है वहाँ देखिए हम नहीं लगाते हैं और।